नमस्कार दोस्तों मैं डॉक्टर अर्पिच चोपडा जैन, MD हुमिपेथी एंड डिरेक्टर और अरोग्य सुपरिस्पेशिटी मौडर्न हुमिपेथी क्लिनिक इन दौर एंड वर्किंग एस क्रिटिकल एंड सर्जिकल डिसिज स्पेशिलिस्ट अज हम बात करने जा रहे हैं एक और रेयर आटो इम्मिन विमारी जुवेनल डर्मेटो मायोसाइटीस, JDM दोस्तो एक ऐसी विमारी जिसमें अपनी ही कोशिका अपने खिलाब चले जाएं अगर बॉड़ी का इम्मिन रिस्पॉंस किसी करण से अगर मिसगाइड होकर आटो इम्मिन कंडिशन के काण अपने ही जो कोशिका हैं अगर उसको खतम करने लगी तो ऐसी विमारी को हम आट कहीं ने कहीं physical debility, impairment और आगे की जो उसकी physical activity है, वो कहीं ने कहीं पुरी तरीके से control नहीं हो पाती है, तो patient physically तो परिशान होता ही है, उसके कारण वो mentally कहीं ने कहीं hopeless वाली इस्तिती में भी आने लग चाता है, और ऐसा भी देखने में आया है कि जब ये बीमारी आगे बढ़त patient के रुप में अभी तक जो प्रसलित दिया जाता है, वो एक तरीके से supporting treatment है, कि वो symptoms को control किया जाए या बीमारी को बचा के या एक तरीके से maintain करने की अवस्ता में रखा जाए, लेकिन मैं इस वीडियो के मादे हम से message देना चाता हूँ कि जिस परकार से सुपर इस्पेशिल इमिन केटिगरी पर जो सुपर इस्परी मॉड़ों पीदी का जो concept है, उसका फायदा दिखेगा कि लोगों ने उसको recover भी किया और ठीक भी किया और अपना response भी बढ़ाया, तो चाहिए जिस भी स्थिती में उनकी मदद हो, उसके लिए हमारा जो तरीका है, वो ये करता है क हम बीमारी को autoimmune category को बढ़ने से रोकें, और patient की जो body response है, immunity response जो की पहले जो दबाने के लिए बताया जाता था, suppression के लिए जो बताया जाता है, बजाए उसके, आप अपने immunity response को regulate करें, ताकि आपकी immunity आपके हाँ में रहे, control में रहे, और autoimmunity पर उल्टा अटेक करें, बीमार पर चाहे जीत हासिल करने के लिए हम सोचें या इसको control करने के लिए सोचें, हम aggressive treatment करें, तो जो भी तरीका है हमारा super special monopathy का, आपकी बीमारी के severity के अधार पर और pathology reports के अधार पर हम severity के अधार पर doses इसका ताय करते हैं, और उसे जाप से इसको aggressive, चुकि होमीपेथी safest system है, इसमें chemical नहीं है, तो safe system है, पर ये slow की जगा हम aggressive करते हैं, तो इस बीमारी का जो सामना है, हम monopathy, super speciality जो concept है, और अच्छे तरीके से करने का सोच सकते हैं, तो दोस्तों इस वीडियो के माधियम से ये message है, कि इस तरीके का कोई patient, जो JDM का हो, या इस तरीके से कोई अन्य आ पर बात करके आप मंगा सकते हैं, और निशित रुप से, जब patient ठीक होता है, या फिर इसकी विमारी नियंत्रित होती है, या उसका confidence बढ़ता है, या इस विमारी को बढ़ने से हम रोखते हैं, तो patient को जो confidence मिलता है, physically, mentally और सोचल, वो तीनों चगा जो उसको आगे बढ़न इसी किसी भी स्तिती में, जडियम से निरास होने के बजाए, आप इस विमारी से लड़ने के लिए, आप मॉडर्ण होपीधी सुपरिस्परिटी का जो एग्रेसिव ट्रीटमेंट है, उसका फायदा लीजिए, और इस तरीके से किसी भी अन्य प्रिशन को अगर को अपना इलाज लिया जा सकता है, तो इसी सुभावना के साथ, कि हम सभी स्वस्त रहें, मस्त रहें, हमेशा मुस्कराते रहें, मैं डॉक्टर अर्पिच छोपरा जेन, आरू की सुपरिस्पेशली मॉडर्न हुमिपिधी क्लिनिक इंदौर, थैंक्यू, नमस्कार.